एक बार भगवान बुद्ध जेत्बन बेहार में रह रहे थे। उनके आगवन के साथ उनकी दिन चरेया ब्योहार और गुणों की चर्चा भी हुई। बिकशु चक्शु पाल अंधे थे। एक दिन बिहार के कुछ बिक्षूओं ने कुछ मरे हुए कि उन्हों को चक्षू पाल की कुटी के बाहर पाया और उन्होंने चक्षू पाल की निंदा करने सुरू कर दी कि उन्होंने इन जीवित प्राणियों की हत्या की है भागमान बुद्ध ने निंदा कर रहे उन विक्चुओं को बुलाया और पूछा कि क्या तुमने विक्चु को कीरे मारते हुए देखा है उन्हों ने उत्तर दिया नहीं इस पर भागमान बुद्ध ने उन सादकों से कहा कि जैसे तुमने उन्हें कीरों को मारते हुए नहीं देखा वैसे ही चक्चुपाल ने भी उन्हें मरते हुए नहीं देखा और उन्होंने कीरों को जान बुचकर नहीं मारा है इसलिए उनकी भरतसना करना उचित नहीं है भिक्षूओं ने इसके बाद पूंचा की चक्छूपाल अंधे क्यों है और उने इस जन्म में अत्वा पिछले जन्म में क्या पाप किये हैं वड़वान बुद्ध ने चक्छूपाल की बारे में कहा कि बे पूर्व जन्म में एक चिकस सकते एक अंधे इस्तरी ने उनसे बादा किया था कि यदि वे उनकी आँखे ठीक कर देंगे तो बहे और उनका परिवार उनकी दास बन जाएंगे इस तरी की आँखे ठीक हो गई पर उसने दासी बनने के भैसे यह नहीं माना कि उसकी आँखे ठीक हो गई है चिकस सक को तो पता था कि उस इस तरी की आँखे ठीक हो गई है बहे जोट बोल रही है उसे सबक से खाने के लिए या बदला लेने के लिए चक्छू पाल ने दूसरी दवा दी उस दवा से महिला की आखें फेरंदी हो गई बहे कितना ही रोई पीटी लेकिन चक्छू पाल जरा भी नहीं पसी जा इस पाप के फलसरू अगले जन्म में चक्छू सब को अंधा बनना पड़ा है अ झाल झाल